हाय फ्रेंड्स, मैं पूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ mp successors में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश डेली CURRENT AFFAIRS की सीरीज़ 146 के बारे में। और यहाँ पर आज हम डिस्कस करेंगे 25 DECEMBER 2020 के मध्य प्रदेश CURRENT AFFAIRS के बारे में। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, अ, हाल ही में पुस्तक historical place names of Madhya Pradesh पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा, मुख्यमंत्री। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह, अ, चौहान ने अपने निवास पर पुस्तक historical place names of Madhya Pradesh, ठीक है, का विमोचन किया। और मुख्यमंत्री श्री चौहान ने किसी शहर और गांव का नाम कैसे पड़ा यह अनुसंधान करने और उसके पुस्तक के रूप में प्रकाशन की सराहना की। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पुस्तक का नेम। और यहाँ पर आगे अगर हम, अ, बात करें तो इस पुस्तक में मध्य प्रदेश के करीब 1000 स्थानों के नामकरण से संबंधित जानकारी संकलित और प्रकाशित की गई है। और इसका प्रकाशन किसने किया है तो इंटैक, जिसका फुल फॉर्म होता है Indian National Trust for Art and Cultural Heritage संस्था द्वारा किया गया है। तो ये भी आपको याद रखना है। और पुस्तक का संपादन इतिहास संपादन इतिहासकार कौन है तो श्री आर के शर्मा जबलपुर और डॉक्टर शंभू दयाल गुरु भोपाल ने किया है इसका संपादन। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स, क्योंकि इनसे इन इम्पोर्टेंट फैक्ट से भी आपके एमसीक्यू बन जाते हैं क्वेश्चन पेपर में। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। अ, हाल ही में मध्य प्रदेश के सभी शासकीय कार्यक्रम बेटियों की पूजा से आरंभ किए जाएंगे, यह निर्णय किसने लिया था? तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, शिवराज सिंह। अ, अब सभी शासकीय कार्यक्रम बेटियों की पूजा से आरंभ किए जाएंगे और राज्य शासन ने यह निर्णय मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान की 15 अगस्त 2020, अ, को की गई घोषणा के संदर्भ में लिया है। और शासन के समस्त विभागों एवं जिलों को उक्त निर्णय का कड़ाई से पालन करने के निर्देश जारी किए गए हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और यह निर्णय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की थी कब? 15 अगस्त 2020 में। तो इनका नाम भी आपको याद रखना है और डेट। नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि परीक्षा ऐप पर टेस्ट सीरीज और लाइव वीडियो कोर्सेज अवेलेबल हैं। अगर आप उनके माध्यम से मध्य प्रदेश और अन्य स्टेट तथा नेशनल लेवल के भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपको सिंपली परीक्षा ऐप डाउनलोड करना होगा और परीक्षा ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी क्रिसमस और हैप्पी न्यू ईयर ऑफर चल रहा है, तो इस पर फ्लैट फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट आपको दिया जाएगा। इसके लिए आपको कूपन कोड यूज़ करना है एम सक्सेस फिफ्टी, तो फ्लैट फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट आपको सभी टेस्ट सीरीज और और लाइव वीडियो कोर्सेज पर मिल जाएगा। तो आज ही अपनी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें और उसके माध्यम से अपनी तैयारी को सर्वश्रेष्ठ बनाएं। यहाँ पर हम बात करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन की। आज का हमारा थर्ड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय तानसेन सम्मान वर्ष 2020 से किसको सम्मानित किया गया? ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, आप लगा लेना, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो राष्ट्रीय तानसेन सम्मान वर्ष 2020, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, पंडित सतीश व्यास, ठीक है। तो इनका नाम आपको याद रखना है, पंडित सतीश व्यास को राष्ट्रीय तानसेन सम्मान वर्ष 2020 से सम्मानित किया जाएगा। अब डिटेल में हम देखें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इनसे रिलेटेड और तानसेन सम्मान समारोह से। तो मध्य प्रदेश शासन द्वारा हिंदुस्तानी राष्ट्रीय संगीत के क्षेत्र में राष्ट्रीय तानसेन सम्मान वर्ष 2020 विख्यात संतूर वादक पंडित सतीश व्यास को प्रदान किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन इसी से बनता है कि जो पंडित सतीश व्यास हैं इसको किस इनको किस क्षेत्र में दिया जाएगा, तो ये संतूर वादक हैं, ठीक है। तो संतूर के क्षेत्र में इनको दिया गया है, ठीक है। इनका जो मेन देखा जाए कि इस ये किससे फेमस है, तो संतूर वादक हैं ये। नेक्स्ट यहाँ पर है हमारा कि तानसेन सम्मान के अंतर्गत पंडित सतीश व्यास को दो लाख रुपए की आयकर मुक्त राशि, सम्मान पट्टिका, शॉल व श्रीफल प्रदान किए जाएंगे। और नेक्स्ट यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर है कि तानसेन सम्मान से सम्मानित होने वाले कलाकार पंडित सतीश व्यास यशस्वी संगीतज्ञ हैं। तो ये भी आप याद रखना कि ये संतूर वादक हैं और यशस्वी संगीतज्ञ हैं और जिनके परिवार में शास्त्रीय संगीत की गहरी परंपरा रही है। पंडित सतीश व्यास जी के जो पिता हैं सी आर व्यास, एक गुणी गायक थे और इनको भी उन्नीस सौ निन्यानवे में इसी सम्मान से यानी कि आपका तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और नेक्स्ट है यहाँ पर कि देश विदेश में अनेक प्रतिष्ठित संगीत सभाओं में आपके संतूर वादन को सहार सराहा गया है और इनमें तानसेन सम्मान जूरी में सुश्री शोभा चौधरी, सुश्री कल्पना झोकरकर एवं पंडित बलवंत पुराणिक थे। तो इन्होंने जो है ये जूरी थे जिन्होंने तानसेन सम्मान के लिए संतूर वादक पंडित सतीश व्यास जी को चुना है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर है हमारा कि पंडित सतीश को 26 26 दिसंबर को ग्वालियर में तानसेन संगीत समारोह के शुभारंभ अवसर पर इस सम्मान से विभूषित किया जाएगा। तो ये आपको याद रखना है कि ये सम्मान 2020 में कब दिया गया, तो 26 दिसंबर 2020 को ग्वालियर में। और नेक्स्ट यहाँ पर है कि इसी के साथ पाँच दिवसीय तानसेन संगीत समारोह का आरंभ होगा, जिसमें देश विदेश के प्रतिष्ठित कलाकारों की भागीदारी हो रही है। तो ये भी आपको इसमें याद रखना है कि तानसेन संगीत समारोह का आरंभ ग्वालियर में हो रहा है और कब से किया जा रहा है, तो 26 दिसंबर 2020 से पाँच दिवसीय कार्यक्रम रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन भी हमारा वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर है कि हाल ही में मध्य प्रदेश में दिए जाने वाला राष्ट्रीय राजा मान सिंह तोमर सम्मान 2020 किस संस्था को प्रदान किया जाएगा? तो ये भी मध्य प्रदेश द्वारा दिया जाता है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा ये सम्मान। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, अभिनव कला परिषद संस्था भोपाल। तो ये जो है ये सम्मान 2020 का है, ठीक है। और अगर हम बात करें 2017 की, तो ये भी आप याद रख सकते हैं कि 2017 में राष्ट्रीय राजा मान सिंह तोमर सम्मान दिया गया था संकट मोचन प्रतिष्ठान वाराणसी को, और 2018 का यह सम्मान दिया गया था नटरंग प्रतिष्ठान नई दिल्ली को, और 2019 का यह सम्मान दिया गया था निनासम निनासम हैग गुडू कर्नाटक को, ठीक है, 2019 का। और फिर अब दिया गया है 2020 में किसको, तो अभिनव कला परिषद संस्था भोपाल को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें मतलब कि मध्य प्रदेश की ही संस्था को यह सम्मान के लिए इस वर्ष चुना गया है 2020 के लिए। नेक्स्ट हम यहाँ पर इसकी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की या पॉइंट्स की बात करें तो इसमें है कि मध्य प्रदेश शासन द्वारा हिंदुस्तानी संगीत के क्षेत्र में कार्य कर रही संस्थाओं को प्रदान किए जाने वाले राष्ट्रीय राजा मानसिंह तोमर सम्मान अभिनव कला परिषद संस्था भोपाल को प्रदान किया जाएगा। और राजा मानसिंह तोमर सम्मान के अंतर्गत एक लाख रुपए की आयकर मुक्त राशि सम्मान पट्टिका सॉल व श्रीफल प्रदान किए जाएंगे। तो इस सम्मान में कितनी राशि प्रदान की जाती है, तो एक लाख रुपए। नेक्स्ट अगर बात करें तो अभिनव कला परिषद संस्था भोपाल में बावन वर्षों से सक्रिय, यानी कि 52, ठीक है, बावन वर्षों से सक्रिय एक महत्वपूर्ण सांस्कृतिक संस्था है जिसमें हजारों कलाकारों को मंच और सम्मान देने का काम निष्ठापूर्वक किया है। तो ये आपको याद रखना है। और नेक्स्ट यहाँ पर बात करें तो इस संस्था ने संस्कृत कर्मी और तबला वादक पंडित सुरेश तातेड़ के सघन परिश्रम से अपना बड़ा स्थान बनाया था। तो ये भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट यहाँ पर है कि इन सम्मानों का चयन सम्मान के लिए गठित चयन समिति द्वारा सर्वसम्मत निर्णय के आधार पर किया गया है और जिसमें राजा मान सिंह तोमर सम्मान जूरी में सर्वश्री राजीव वर्मा, अभिषेक निगम और रास बिहारी शरण शामिल थे। तो इनका नाम इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। यहाँ नेक्स्ट बात करेंगे कि अभिनव कला परिषद को 26 दिसंबर को ग्वालियर में तानसेन संगीत समारोह के शुभारंभ अवसर पर इस सम्मान से विभूषित किया जाएगा, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे यहाँ पर है कि हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष का कार्यभार किसने ग्रहण किया है? तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, सुश्री उषा ठाकुर। अगर यहाँ पर हम बात करें तो पर्यटन संस्कृति एवं अध्यात्म मंत्री मध्य प्रदेश हैं ये सुश्री उषा ठाकुर जी, और इन्होंने 24 दिसंबर को मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम के भदभदा रोड स्थित पर्यटन भवन भोपाल मुख्यालय में पहुंचकर मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष का कार्यभार ग्रहण किया और निगम के प्रबंध संचालक श्री एस विश्वनाथ ने सुश्री उषा ठाकुर को इकाइयों एवं निगम द्वारा किए जा रहे निर्माण एवं विकास कार्यों सहित निगम की गतिविधियों से अवगत कराया। तो ये आपको याद रखना है। और इन्होंने कहा है कि मध्य प्रदेश में पर्यटन की असीम संभावनाएं हैं और इसे देश ही नहीं वरन विश्व के मानचित्र पर उभारने के लिए आवश्यक कदम उठाए जाएंगे, ठीक है। तो आज की हमारी जो सीरीज़ है क्वेश्चंस की यहीं कंप्लीट होती है। और आप लोगों को बता दूं कुछ E-BOOKS वगैरह भी अवेलेबल हैं, सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। और अगर आप लोग E-BOOKS के माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं तो उनको परचेज कर सकते हैं। आपको General Science के 1100 MCQ वगैरह previous year Exam Paper पर बेस्ड है, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में है, विथ आंसर्स आपको दिए गए हैं। जनरल कंप्यूटर के भी 1000 प्लस MCQ हैं, मध्य प्रदेश CURRENT AFFAIRS वगैरह भी है, जनवरी से अगस्त तक का हिंदी में, जनवरी सितंबर तक का इंग्लिश में, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान MP GK के 1000 MCQ हैं। ये सभी previous year Exam Paper के कलेक्शन हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि क्वेश्चंस वगैरह जो आपके रहते हैं वो घुमा फिरा कर उन्हीं टॉपिक से या previous year क्वेश्चन पेपर से उठाकर आ जाते हैं। तो अगर आपको कोई भी क्वेरी है E-BOOK से रिलेटेड तो आप लोग इस नंबर पर whatsapp कर सकते हैं। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इससे मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आप लोगों के लिए कंटिन्यू ऐसी वीडियोस बनाती रहूँ। Thank you.